सिक्स क्लास गुड मॉर्निंग जैसे हम सुप्रभातम, जैसे हम Sanskrit में व्याकरण विषय में हम शब्द रूप पढ़ रहे थे, जिसमें हमने राम शब्द और बालक शब्द के रूप पढ़े। आज मैं उसी शब्द रूप में आपको नपुंसक लिंग बना, बताऊँगी। ये भी अकारांती होगा। नपुंसक लिंग अर्थात जो न स्त्रीलिंग हो, न पुल्लिंग हो, वो है हमारा नपुंसक लिंग। ठीक है? इसमें मैं उसी प्रकार से शब्द रूप आपको बताऊँगी जिसके अंत में अ आता है। जैसे हमने पुल्लिंग पढ़ा, पुल्लिंग में बालक शब्द और राम शब्द पढ़े, जिसके अंत में क्या आता, क्या आया? अ, अर्थात ये क्या है हमारे अकारांत, है ना? अकारांत है ये ये है हमारा जो पढ़ रहे हैं आज हम पढ़ेंगे अकारांत नपुंसक लिंग, ठीक है? जिसको हम पढ़ेंगे अकारांत नपुंसक लिंग, ठीक हो गया, जिसको हम आज पढ़ेंगे। आज तक हमने क्या पढ़ा? पुल्लिंग, अकारांत पुल्लिंग, जिसमें अ आता है लास्ट में, जिसका क्या आता है? अ आता है, ठीक है, वह हमारा क्या कहलाए? अकारांत, ठीक हो गया, जिसमें हमने पुल्लिंग में बालक शब्द और राम शब्द पढ़े। अब है हमारा नपुंसक लिंग पढ़ते हैं आज। नपुंसक लिंग में पहला मैं आपको क्या बताऊंगी? पुष्प शब्द अर्थात फूल, ठीक है। नपुंसक लिंग में क्या बताया जाएगा आपको? पुष्प शब्द, फूल। जैसे ही हमारे बालक शब्द चला था उसी प्रकार से हमारा ये नपुंसक लिंग भी सेम ही चलता है, ठीक है, जिसके अंत में क्या आता है? अ आता है, ठीक हो गया। अब ये हमारा कैसा चलता है देख लीजिए। पुष्प शब्द है, जैसे प्रथमा विभक्ति है पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, ठीक है, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, तो यहाँ पे पुष्पम और पुष्पे और पुष्पाणि और आया है ना, तो ये हमारे क्या कहलाएंगे? अकारांत नपुंसक लिंग, ठीक है। फिर है द्वितीय चलता है इसका पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, सेम चलेंगे, प्रथमा और द्वितीय पुष्प शब्द नपुंसक लिंग के सेम चलते हैं, ठीक है, प्रथम प्रथमा और द्वितीय विभक्ति सेम चलते हैं, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि। अब तृतीय विभक्ति से जैसे हमने बालक शब्द रूप पढ़े थे ना, बालकीन बालकाभ्याम बालकई पढ़ा था, रामेण रामाभ्याम रामई पढ़ा था, उसी प्रकार से पुष्प शब्द के भी वैसे आगे पुष्पेण पुष्पाभ्याम पुष्पै, ठीक हो गया। चतुर्थी विभक्ति में आ जाएगा इसका पुष्पाय, जैसे बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्य, वैसे ही पुष्पाय पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्य, ठीक हो गया। फिर है पंचमी पुष्पात पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्य, जैसे हमारा क्या था बालकात बालकाभ्याम बालकेभ्य, रामात रामाभ्याम रामेभ्य, वैसे हमारी किसमें आ गई? पंचमी विभक्ति में। षष्ठी क्या है हमारी, जैसे आया था हमारा बालकस्य बालकयो बालकानाम, यहाँ पे पुष्पस्य पुष्पयोः पुष्पानाम, ठीक है, सेम चले। फिर सप्तमी में बालके बालकयो बालकेशु आया था, यहाँ आएगा पुष्पे पुष्पयो पुष्पेशु, सेम चले। फिर हे पुष्प, हे पुष्पे, हे पुष्पाणि, जो हमने ऊपर प्रथमा जो होती है वही नीचे संबोधन में भी आ जाता है, ठीक है। ये हमारा क्या था? पुष्प शब्द नपुंसक लिंग, ठीक है। इसी प्रकार दूसरा शब्द है इसमें, दूसरा शब्द जैसे फल शब्द, ठीक है, ये भी नपुंसक लिंग का है, फल शब्द, ठीक है, ये भी उसी प्रकार चलेगा जैसे पुष्प शब्द चला था, ठीक है। यहाँ पे भी प्रथमा विभक्ति क्या हो जाएगा? फलम फले फलानि, फलम फले फलानि, सेम दोनों चलेंगे, प्रथमा और द्वितीय विभक्ति सेम चलेगी नपुंसक लिंग में, ठीक है। चाहे फल शब्द हो, चाहे पुष्प शब्द हो, चाहे पुस्तक शब्द हो, चाहे कुछ भी नपुंसक लिंग शब्द होंगे वो सेम ही चलेंगे, प्रथमा और द्वितीय और अकारांत नपुंसक लिंग, ठीक है, ये ध्यान देना है, अकारांत में चले। फिर तृतीय ऐसे हो जाएगा फलेन फलाभ्याम फलै, फलेन फलाभ्याम फलै, या पुष्पे पुष्पाभ्याम पुष्पै, सेम बालके बालकाभ्याम बालकै, ठीक है। फिर चतुर्थी चला फलाय फलाभ्याम फलेभ्य, पंचमी चला फलात् फलाभ्याम फलेभ्य, यहाँ पुष्पात् पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्य, सेम चले ना, पुष्पस्य पुष्पयो पुष्पाणाम, यहाँ फलस्य फलयो फलानाम। सप्तमी है फले फलयो फलेषु, वहाँ पे पुष्पे पुष्पयो पुष्पेषु, या बालके बालकयो बालकेषु, रामे रामयो रामेषु, सेम चले हे फल हे फले हे फलानि, ठीक है। यह हमारा क्या था? फल शब्द। पढ़ना का तरीका क्या है इनको, जैसे हम याद करते हैं, हमें एक नपुंसकलिंग में याद हो गया, एक आकारांत में बालक शब्द रूप याद करना है, और नपुंसकलिंग में एक रूप याद जैसे फल का कर लिया या पुष्प का कर लिया है ना, उसी प्रकार हम आगे भी सेम ही आएँगे, ठीक है, सेम ही कर सकते हैं। जैसे एक नपुंसकलिंग याद है तो अगला नपुंसकलिंग आप बना सकते हो, एक अकारांत याद है बालक शब्द तो अगला अकारांत आप ऐसे उसी प्रकार से देख करके या समझ करके उसको क्या कर सकते हो, बना सकते हो। अब हमारा पढ़ने का तरीका क्या है, जैसे फल शब्द तो पढ़ोगे किस प्रकार, इसको याद किस प्रकार से करना है। फलम फले फलानि, फलम फले फलानि, फलेन फलाभ्याम फलै, फलाय फलाभ्याम फलेभ्य, फलात् फलाभ्याम फलेभ्य, फलस्य फलयोः फलानां, फले फलयोः फलेषु, हे फल हे फले हे फलानि, ठीक है। ये हमारा क्या है, क्रम है। हम जब शब्द रूप याद करने करते हैं इसी प्रकार से हम इसको क्या करेंगे, याद करेंगे। फिर है हमारा जैसे पुष्प शब्द बताया आपको अभी है ना, तो पुष्प शब्द भी वैसे ही पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, पुष्पेण पुष्पाभ्याम पुष्पै, पुष्पाय पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्य, पुष्पात् पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्य, पुष्पस्य पुष्पयो पुष्पाणां पुष्पे पुष्पयोः पुष्पेषु, हे पुष्प, हे पुष्पे, हे पुष्पाणि। ठीक है, इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, इसको अपनी व्याकरण की कॉपी में लिखेंगे। जैसे हमने अकारांत लिखा होगा, अकारांत पुल्लिंग, राम शब्द और बालक शब्द, ठीक है, वैसे ही कॉपी में डालोगे अकारांत नपुंसक लिंग पुष्प, अर्थात फूल, पुष्प का अर्थ फूल शब्द रूप, ठीक है, पहले पुष्प शब्द रूप लिखोगे, फिर इसके बाद क्या करोगे, फल शब्द लिखोगे, ठीक है। आज दो शब्द रूप आपके लिए हैं, दो दो करके शब्द रूप जैसे पढ़ाए जा रहे हैं, तो आपको एक एक शब्द रूप या दो दो जहाँ तक हो सके हमको याद भी करने हैं, ठीक है। इसको आप व्याकरण की कॉपी में कर रहे होंगे अपना, जो जहाँ से प्राथमिक ज्ञान बताया गया यहाँ तक आप क्या करोगे, अपनी व्याकरण की कॉपी में करते जाओगे। इसके बाद मैं आपको आकारांत बताऊंगी, ठीक है। ये क्या थे, पुल्लिंग थे, अकारांत। अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे, अकारांत पढ़ रहे थे, ठीक है। अकारांत पुल्लिंग पढ़ा हमने, अकारांत नपुंसकलिंग। इसके बाद आकारांत पढ़ेंगे जिसमें आ आ आता है, ठीक है। इस प्रकार से हमको शब्द रूप को भी क्या करना है, पढ़ना है, याद करना है, ठीक है। किस प्रकार से हम शब्द रूप याद कर सकते हैं।